नमस्कार दोस्तों, दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताऊँगा एक ऐसी दवा के बारे में बताऊँगा जो आपकी सरीर की काडियो वस्कुलर डिजिस के लिए एक बहुत ही महतेपून दवा की तरह काम करती हैं और यदि मैं बात करूँ एलोपेथी के अंदर भी बहुत सारी ऐसी दवाईया हैं जो इसी नुस्खे के बेस पर बनाई जाती हैं और ये नुस्खा ना सिरफ आपके काडियो वस्कुलर डिजिस के उपर काम करेगा दोस्तों वह है अर्जुन की चाल तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अर्जुन की चाल क्या होती हैं आपको इसका प्रियोग करना कैसे हैं इसको कितनी मातर में आपको लेना चाहिए किन-किन बीमारियों में ये आपको फाइदा करेगी और किन लोगों को अर्जुन की चाल का प्रियोग नहीं करना चाहिए तो चलिए दोस्तों टाइम वेश्ट न करतेवे सुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो दोस्तों यदि हमारी काड़ी वुस्कलर हेल्थ की बात की जाए तो उसके लिए जो सबसे पहली दवा या जो सबसा पहला नुस्का हमारे मन में हमारे दिमाख में आता है वो आता है अर्जुन की चाल के बेस पर और आपने अर्जुन की चाल के बहुत सारे फाइदे ओलड़ी सुनोंगे दोस्तो जो इसका पेड होता है वो नीम या बर्गत की तरह है इतना ही बड़ा होता है अगर मैं बात करूँ जो इस पेड की चाल होती है हम उसका ही नुस्खे के लिए पर्योग करते हैं और वो ही है में ओस्ति जिसका आपने भी पर्योग करना है दोस्तो अरजुन की चाल जैसे जो दिल की बिमारियां होती हैं दिल से जुड़ी हमारी कोई भी बिमारी होगी जैसे कोलोस्टोल से जुड़ी बिमारियां होगी बिलड प्रेसर से जुड़ी बिमारियां होगी या दिल की कोई भी बिमारी होगी इन सम्में अरजुन की चाल बहुत अधिक फाइदिमन्द हैं और एलोफिती में इसके बेस पर बहुत सारी दवाईयां बनाया जाती हैं। अरजुन की च्छाल का प्रयोग दिल की बीमारियों के लिए हजारों सालों से आयुरवेद में होताया है। लेकिन पहले ये लोग ये बोलते थे कि इसका कोई भी साइंटिपिक परमान नहीं है। लेकिन यदि मैं आज की डेट में बात करूँ तो इसके उपर दो सोध उलड़ी हो चुए हैं। जो ये बात साबित करते हैं कि अरजुन की च्छाल दिल की बिमारियों के लिए बहुत कारगरतावा है। दोस्तों इसके अंदर जो पहला सोध हुआ वो हुआ चुए हुआ चुए को अरजुन की च्छाल का पावडर दिया गया। उससे हुआ क्या कि उनकी हेल्थ में जब उनको बाद में चेक किया गया तो उसमें LDL, कोलोस्टोल की मातरा, टोटल कोलोस्टोल की मातरा और बैड कोलोस्टोल की मातरा कम पाई गयी। यानि इससे ये साबित हुआ, उसके बाद भी कुछ लोगों ने ये कहना सुरू कर दिया, कि ये तो चुहों के उपर हुआ है, हम कैसे विश्वास करें, कि मुनिश्य पर भी सेम असर होगा, उसके बाद इसका एक सौध हुआ मानव के उपर, और उसमें सो व्यक्तियों को साम उनके LDL कोलोस्टोल की मातरा सही हो गई, उनका जो atac, बेड कोलोस्टोल काम हो, वाई बैड कोलोस्टोल की समस्य हो, या दिल के heart block or heart attack गाईसी कोई समस्य हो, आप उसमें दिल के इन बीमारियों के लिए अरजन की चाल का परियोग कर सकते हैं, वो हम आगे बताएंगे कि अरजुन की चाल को लेने के क्या-क्या तरीके हैं। दूसरी अगर मैं बात करूं। अरजुन की चाल में जो anti-oxinant होते हैं वो बहुत भरपूर मात्रा में होते हैं। और दोस्तों, anti-oxinant हमारे स्रीर के लिए बहुत अधिक जरूरी होते हैं। क्योंकि ये anti-oxidant free radicals से लड़ते हैं और ये free radicals अब आपके मन में सवाल आएगा कि ये free radicals क्या हैं दोस्तो free radicals वो molecule होते हैं जिनके कान हमारे स्रीर में chronic बीमारियां पैदा होती हैं यानि हमारे स्रीर में जो भी chronic बीमारियां पैदा होती हैं जैसे diabetes, arthritis या कोई भी अन्य गंबी रोग, cancer इन सब का जो कान होता है वो free radicals होते हैं और जो anti-oxidant होते हैं वो इन free radicals को neutralize करने का काम करते हैं जिससे हमारा स्रीर बीमारियों से बचा रहते हैं जो अगला फाइदा अरजुन की चाल का है दोस्तो वो है आपके blood sugar level को कम करने के लिए दोस्तो अरजुन की चाल में ऐसे गुन भी पाय जाते हैं जो आपके blood sugar level को control कर सकते हैं ऐसा एक सोध चुहों के उपर हुआ और उसमें ये पाया गया कि अरजुन की चाल का powder को देने से उनका जो blood sugar level है वो normal आया यानि ये fasting जो blood sugar होता है उसको manage करने का काम करती है लेकिन इसके उपर अभी तक कोई भी मुनिश्यों के उपर कोई सोध नहीं हुआ है तो हम परमानी तोर पर नहीं कह सकते हैं अरजुन की चाल का ये है गुन है कि ये है किड़नी और हमारे लिवर की शम्ता को बढ़ा देती है जिससे कि हमें blood sugar level को manage करने में साहित मिलती है और जिससे हमारा blood sugar level manage होता है इसके इलावा दोस्तो यदि आपको high BP की समझ से है आप उसमें भी इसको लेसे हैं उसमें भी ये बहुत फाइदा करती है दोसरा अरजुन की चाल वात और पित को भी balance करने का काम करती है दोस्तो हमारे सिरे में आप ये तो जानते होंगे कि वात और पित के कान हमारे सिरे में बहुत सारी बीमारियां हो जाती है जैसे घुटनों का दर्द, घुटनों में घ्रीज की कमी ये सबी बीमारियां वात के कान पैदा होती है और पित के कान हमें कफ जैसी समस्याई होती है और इन दोनों को बैलेंस करने का काम ये अरजुन की चाल करती हैं यदि आपको सीडियां चड़ने में प्रेशानी होती हैं तो आपको अरजुन की चाल का प्रियोग करना चाहिए दोस्तों यदि आपको यूरी कैसिड की समस्य है या जोडों के दर्द की समस्य है तब भी आप अरजुन की चाल का प्रियोग कर सकते हैं क्योंकि इन में भी अरजुन की चाल बहुत अधिका फाइदिमन्द है यदि आप अपने मुटापे को कम करना चाहते हैं तब भी आप अरजुन की चाल का प्रियोग कर सकते हैं क्योंकि अरजुन की छाल में fat को कम करने वाले गुन होते हैं इसके साथ ही अरजुन की छाल में hypolipidemic गुन भी होते हैं जो kol greensuestrol, lipid और fat को कम करने का काम करते हैं तो देखा दोश्तो अरजुन की छाल हमारे स्रीर के लिए कितने फाइदिमन्द है यदि आप अर्जुन की चालका परियोग करते हैं तो इससे आपके चहरे पर भी गलो आता है, आपका चहरा भी निकर जाता है, अलर्जी जैसे समस्याँ से भी ये आपको बचा कर रखती है, अब बात आती है कि आपको अर्जुन की चालका परियोग करना कैसे चाहिए, दोस् तीसरा तरीका ये है कि आप एक चम्मच पावडर लें और सुबह खाली पेट हलके गुनगुने पानी में उसको घोल कर उसको पी जाएं। अरजुन की चाल का कोई टुकडा या पावडर लेकर एक गिलास पानी में उसको रात भर के लिए भीको कर रख दें। बढ़ जाएगी है और जिससे ये आपके स्रीर के लिए बहुत फाइदेमन तरीके से काम करेगा। और आप उस पानी को तब तक उबालें जब तक कि आपने एक गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर आदा नहर जाए। और जब वह पानी आदा रह जाए तब आप उसको चान कर उसका सेवन करें। इन चार तरीकों में से आप किसी भी तरीके से अरजुन की चाल का प्रियोग कर सकते हैं। पर आप इस बात का ध्यान जरूर रखें कि उसके अंदर एक चुटकी दालचीनी के पाउडर का प्रियोग जरूर रखने है। इससे आपको और भी अधिक फाइदा होगा। दोस्तों ये तो हो गए अरजुन की चाल के फाइदे और आपको अरजुन की चाल कैसे लेनी चाहिए। अब बात आती है कि किन लोगों को अरजुन की चाल का प्रियोग नहीं करना चाहिए। जो भी लेडिज गर्वाती हैं उनको अर्जुन की चाल का प्रियोग नहीं करना चाहिए बिना अपने डॉक्टर के सलागे दूसरा बारा साल से उमर के कम बच्चों को भी अर्जुन की चाल का प्रियोग नहीं करना चाहिए ये दो लोग छोड़कर बकी हर कोई व्यक्ति अरजुन की चालका प्रियोग कर सकते हैं और ये काड़ी वस्कलर डिजिज के लिए तो बहुत आधिक एक चमतकारी दवा की तना हैं काम करती हैं तो दोस्तों आप भी इस नुस्खे को आज से ही परियोग करना सुरू कर दें अरजुन की चालके और दालचीनी के और अपने सरीर को निरोगी बना दें तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस बेल की आइकोन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटिफिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों